Hello guys this is Sameer. तो यहाँ पर आज मैं बात करूँगा आपसे Muscle Recovery के बारे में, Do's and don'ts of muscle recovery, क्या चीज़ आपको अप्लाई करनी चाहिए और क्या चीज़ अवॉइड करनी चाहिए फॉर बेटर muscle recovery. तो लेट्स स्टार्ट विद डोंट्स। तो यहाँ पर सबसे पहले आपकी आता है ओवर ट्रेनिंग। आपको ओवर ट्रेनिंग नहीं करनी है मसल्स की। लाइक uh, जो लोग वर्कआउट करते हैं, रेगुलर वर्कआउट कर रहे हैं, उन्हें कम से कम भी एक से दो दिन का ऑफ लेना जरूरी है फॉर बेटर muscle recovery. अगर आप की Muscle Recovery को इम्प्रूव करना चाहते हो, कम से कम एक दिन या दो दिन का ऑफ ले, क्योंकि हमारी जो मसल्स होती है वो ट्रेनिंग करने से ग्रो नहीं होती है, वो ग्रो करती है ड्यूरिंग रेस्टिंग पीरियड। जब आप सोते हैं, जब आप फुल डे ऑफ रेस्ट देते हैं, तब ये रिकवर हो पाती है, जिम में रिकवर नहीं होगी। यहाँ पर अब सेकंड थिंग आती है आपकी शुगर एंड जंक फूड्स को अवॉइड करें। जो शुगर होती है वो हमारी बॉडी में inflammation क्रिएट करती है, जिसकी वजह से क्या होता है, आपकी जो Muscle Recovery है उसका प्रोसेस स्लो डाउन हो जाता है। जितने भी हाइड्रोजनरेटेड ऑयल्स हैं जो जंक फूड्स में है या पैकेज फूड्स हैं, उनको अवॉइड करें, वो हमारी Muscle Recovery को स्लो डाउन करते हैं। थर्ड थिंग यहाँ पर आती है, आप isolated मूवमेंट्स को कम करें और compound मूवमेंट्स पे ज़्यादा फोकस करें। isolated मूवमेंट्स इतनी मसल गेन नहीं कर पाएगी जितनी compound मूवमेंट्स में आपको मसल गेन हो पाएगी। अब हम बात करते हैं यहाँ पर डूज के बारे में, जो कि फर्स्ट थिंग यहाँ पे हमें क्या करना है, anti inflammatory फूड्स को ऐड करना है डाइट में। लाइक जो भी ओमेगा थ्रीज है, it's a anti inflammatory food. Omega three के लिए आप यहाँ पर fish oil का सप्लीमेंट ऐड कर सकते हैं, flax seeds ऐड कर सकते हैं, chia seeds, walnuts, इन सब में काफ़ी Omega 3 है, तो ये एक anti inflammatory की तरह वर्क करेगा, जो आपकी Muscle Recovery के लिए भी बेटर है, उसको इम्प्रूव करेगा। सेकेंड थिंग आती है, get plenty of protein and amino acids. आप अपनी डाइट में गुड क्वालिटी ऑफ प्रोटीन को ऐड करें। बहुत से जो जिम गोअर्स हैं वो अपने कंप्लीट एक, एक तरह से कंप्लीट प्रोटीन इंटेक नहीं रख पाते अपनी डाइट में, जिसकी वजह से उनकी मसल गेन भी नहीं हो पाती है और मसल रिकवर भी नहीं हो पाती है। तो कम से कम भी जो आपका बॉडी वेट है पर केजी पर ग्राम प्रोटीन रखें। जिन लोगों को मसल बिल्ड करनी है, गेन करनी है, वो कम से कम इसको, जिसका 70 केजी बॉडी वेट है वो कम से कम 140 ग्राम्स ऑफ पर प्रोटीन ले, पर ग्राम प्रोटीन ले पर डे। थर्ड थिंग यहाँ पर हम बात करेंगे compound exercises के बारे में। compound exercises को अपने वर्कआउट में, वर्कआउट स्केड्यूल में ऐड करें। Compound exercise like deadlift, shoulder press and bench presses, इसमें क्या होता है, आपकी लार्जेस्ट मसल्स को ये टारगेट करता है एंड मल्टीपल मसल्स को ये टारगेट करेगा। यहाँ पर कंपाउंड मसल compound movements आपकी मसल गेन के लिए, ग्रो के लिए बहुत बेनिफिशियल है। इसमें काफ़ी मसल इन्वॉल्व होती है जब भी आप इसको परफॉर्म करते हो, लाइक डेडलिफ्ट्स हो गया, ये आपकी फुल बॉडी की मसल्स को टारगेट करता है। जितनी भी आपकी बैक मसल हैं कंप्लीटली पीछे की बैक की मसल को कंप्लीट तरीके से टारगेट करता है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं last thing multivitamins and minerals के बारे में। जो लोग सोचते हैं कि सिर्फ प्रोटीन लेने से ही उनकी मसल ग्रो हो पाएगी या मसल रिकवर हो जाएगी, दैट्स रॉन्ग। हाँ, आपको अपने डाइट में वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स भी ऐड करने हैं। कम से कम पाँच से छः सर्विंग आप फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की ऐड करें for better muscle recovery. So ये थी guys do's and don'ts for muscle recovery. अगर आप इस चीज़ को फॉलो करते हैं you will definitely see the changes in muscle recovery. So guys, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। जो लोग नए हैं इस चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना एंड टेक।